Hello traders, welcome to my channel price action matter. दोस्तों अभी हम लोग देखेंगे कुछ बढ़िया से swing trading stock के बारे में, ठीक है। एंड कल कुछ इवेंट भी होने वाला है, उसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे एंड निफ्टी को भी एक बार देखेंगे। तो आप में से जो भी है वीडियो को लास्ट तक देखना मैं, एंड आप में से जो नए हैं जरूर से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आप सीखना चाहते हो स्विंग ट्रेड में कैसे पैसे बनाने हैं तो ज़रूर से यहाँ पर आप हमें फॉलो कर सकते हो। एंड साथ ही साथ दोस्तों जो सबसे इंपॉर्टेंट है साइकोलॉजी एंड आपका रिस्क रिवॉर्ड, वो सारी चीज़ें भी आपको यहाँ पर प्रॉपरली बताई जाती है। एंड प्राइस एक्शन अगर आपको सीखना है तो उसके लिए भी हमारा चैनल काफ़ी अच्छा है, ठीक है। आप यहाँ पे सीख सकते हो, आपको काफ़ी प्रीमियम चीज़ें हम यहाँ पे फ्री में ही बताते हैं, जो आप कोर्सेज़ में खरीदते हो वो यहाँ पे आपको ईजिली आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो आपको दोस्तों ज़्यादा पैसे देने की ज़रूरत नहीं है कहीं भी, अगर आप सीखना चाहते हो तो यहाँ से अच्छी आपको कोई जगह नहीं मिलेगी, ठीक है। तो अभी दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं अपने एनालिसिस को। देखो निफ्टी में अभी हमको क्या देखने को मिला है कि ऊपर का जो ये लेवल है ना, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। एंड आप देखोगे तो निफ्टी कई बार इस लेवल को, ये वाला जो लेवल है ना, इसको भी कई बार यहाँ पे देखोगे ट्राई किया ब्रेक करने का, बट कहीं ना कहीं इस, इस, इस जोन को ये ब्रेक ही नहीं कर पाता है, ठीक है। तो ये जोन काफ़ी इंपॉर्टेंट है निफ्टी के लिए। एंड अभी भी देखोगे तो ये जो हमारी ट्रेंड लाइन थी, मैं आपको वन आवर टाइम फ्रेम में दिखाता हूँ, आपको काफ़ी बढ़िया से दिखाई देगा, ठीक है। तो देखो अभी भी ट्रेंड लाइन के सारे ये ऊपर तो जा रहा है, बट कहीं ना कहीं जब तक से निफ्टी इस जोन में रहेगा, थोड़ा सा आपको ये चीज़ समझनी चाहिए दोस्तों। यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे एक स्विंग बनी हुई है एंड एक नीचे के लेवल पे ये स्विंग बनी है। तो इस रेंज में जब तक मार्केट रहेगा आपको वोलाटिलिटी दिखाई देगी, ठीक है। कभी ऊपर जाएगा कभी नीचे जाएगा। तो जब तक से यहाँ पे क्लियर हमें नहीं दिखता है एक ब्रेकआउट, तब तक से थोड़ा सा मार्केट में आपको संभल के चलना है, छोटे छोटे टारगेट्स रखने, बहुत बड़े नहीं रखने हैं, ठीक है। एंड आप देखो इस जोन को ये काफ़ी टाइम से नहीं निकाल पाया, इधर भी नहीं सस्टेन किया था एंड इधर भी वही चीज़ हमें दिख रही है। एंड अगर दोस्तों ये कल को यहाँ से नीचे ब्रेक दे देता है तो ये फिर एक निगेटिव साइन होगा, यहाँ से निफ्टी में फॉल भी दिख सकता है, ठीक है। तो थोड़ा सा भी कॉन्शियस रह के काम करना, ठीक है। एंड अब बात कर लेते हैं दोस्तों हम लोग बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी में भी देखोगे अभी निफ्टी के कंपेयर में तो ये काफ़ी वीक है। जैसे निफ्टी में एक ट्रेंड लाइन बन रही थी, वैसे यहाँ बैंक निफ्टी में भी आप देखोगे इस तरीके से एक ट्रेंड लाइन थी एंड इस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट हो चुका है, बट अभी भी इस यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहा है एंड इंपॉर्टेंट लेवल्स मैंने मार्क कर लिए करे हुए हैं आपके लिए। तो अभी देखो कल अगर यहाँ से ये ये वाला जो स्विंग है अगर ये ब्रेक होता है तो एक तेज़ी देखने को मिलेगी, बट अभी यहाँ पे देखो मूविंग एवरेज है एंड इसका रेसिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा। तो आज के दिन आपने देखा होगा H D F C and I C I C bank bank Nifty का साथ नहीं दे रहे थे, क्योंकि बाकी बैंक निफ्टी के जितने भी पी एस यू के स्टॉक्स थे, एस बी आई सब ऊपर थे, बट उन दोनों की वजह से यहाँ पे कोई आप देखोगे कि उनका काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे कंट्रीब्यूशन रहता है बैंक निफ्टी में एच डी एफ सी का और आई सी आई सी का। इसी वजह से बैंक निफ्टी दोस्तों नीचे गिर गया, उतना ज़्यादा ये अपने आप को रिकवर नहीं कर पाया, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का आप लोगों को पता होना चाहिए। एंड आज बेसिकली निफ्टी I T में एक गिरावट देखने को मिली है, उसकी वजह से ही हमको निफ्टी में भी प्रेशर देखने को मिला है। तो अगर निफ्टी आईटी कल बुलिश होता है तो यहाँ पे आपको निफ्टी भी बुलिश दिखाई देगा। अब तो ये हम लोगों ने एक ओवरऑल सिनेरियो समझ लिया, अब हम अपने स्टॉक को देख लेते हैं। तो स्टॉक में आप देखो, एंड हाँ मैं आपको एक इवेंट बताने वाला था, तो इवेंट दोस्तों कल जो है आरबीआई की मीटिंग भी होने वाली है, ठीक है। तो उसका भी कुछ इम्पैक्ट पड़ेगा मार्केट में, इसीलिए मार्केट एक अभी प्रेशर में है, क्योंकि उससे बहुत कुछ डिसाइड भी होता है कई बार, है ना। और स्पेशली बैंकिंग एंड फाइनेंस वाले सेक्टर्स को ज़्यादा फोकस में रखना पड़ेगा आप लोगों को। अब यहाँ पे दोस्तों देखो, ये ABC capital sorry Aditya Birla capital को हम लोगों ने डिस्कस किया था एंड देखो बोला भी गया था कि यहाँ पे ब्रेकआउट होगा, बट इसको रिट्रेस करने देना। देखो यहाँ पे एक रिट्रेसमेंट हुआ है, ठीक है। बट हाँ ये मेरी एक्सपेक्टेशन थी कि ये थोड़ा सा और यहाँ से नीचे आ सकता है, बट दोस्तों उतना नीचे नहीं आया है। यहीं से ही आप देखोगे ये यहाँ से इस इधर इस लेवल का यहाँ पे इसने सपोर्ट लिया, पहले यहाँ पे एक रेजिस्टेंस था एंड यहाँ पे देखो सपोर्ट लिया है एंड यहाँ पे वॉल्यूम्स अच्छे आए हैं एंड कुछ इस टाइप से दोस्तों एक ट्रेंड लाइन भी ब्रेक हुई है। तो यहाँ पे एक अच्छी एंट्री थी, आई होप आप लोगों ने एंट्री लिया होगा, क्योंकि हमेशा ऐसा नहीं होता कि जो मैं बोल दूंगा वही होगा, उसके मतलब आसपास से भी रिवर्सल आ ही जाता है। कभी-कभी हो सकता है इस लेवल के नीचे आके जाता, बट इस टाइम में यहाँ पे ऊपर ही मिला है। बट देखो एज ए ट्रेडर आपको एक्टिव रहना है कि कब आपका स्टॉक में क्या चेंज हो रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे एंट्री बना लिया हो तो एक अच्छी एंट्री मैं बोलूँगा कि अच्छी एंट्री है आपकी। एंड जिन लोगों से अब यहाँ पे थोड़ा सा इस ब्रेकआउट पे भी वो ले सकते हैं, बट थोड़ा सा ये सस्टेन कर जाए, अगर यहाँ से ये फिर से ऊपर जाता है तो काफ़ी अच्छा यहाँ से आप लोगों को एक मोमेंटम दिखाई देगा। एंड दोस्तों अभी आगे बात कर लेते हैं APOLLO PIPES के बारे में। तो इसको हम लोग थोड़ा बड़े टाइम फ्रेम से समझेंगे, ठीक है। तो वीकली टाइम फ्रेम में मैं आपको दिखाऊं तो आपको यहाँ पे स्ट्रक्चर समझ में आएगा और इसको क्यों हमने सेलेक्ट किया है, ठीक है। तो यहाँ पे देखोगे, इधर पे आप लोग दोस्तों देखोगे तो एक यहाँ पे इस तरीके का एक पैटर्न दिखाई दे रहा है आपको, ठीक है। एंड इधर पे देखो काफ़ी लंबे समय से कंसोलिडेशन चल रहा है एंड कंसोलिडेशन के बाद में ये देखो अपने ये जो इसका सपोर्ट लेवल है, यहाँ से एक बार ये बाउंस किया था, ठीक है, इधर पे बाउंस किया था, इधर पे आया था तो भी यहाँ पे बाउंस किया था एंड अगेन उसी सपोर्ट के आसपास आ रहा है। एंड आप देखोगे तो अपनी ट्रेंड लाइन से भी ये बाउंस कर रहा है। तो ये जो एरिया है this is very sensitive area friends. तो अभी हम लोग यहाँ पे अपने ट्रेडिंग प्लान को देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम में देखो आप, अब देखो ये एरिया और ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों हो रहा है, यहाँ पे ट्रेंड लाइन भी है, सपोर्ट भी है और यहाँ पे टू हंड्रेड ई एम ए भी है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कोई खास वॉल्यूम एक्टिविटी नहीं हुई है एंड बट इस लेवल पे थोड़ा सा आपको कॉन्शियस रहना चाहिए। यहाँ पे आपको कुछ भी एक बड़ा कैंडल दिखता है तो आप एक एंट्री बना सकते हो, ठीक है। अभी इसको और छोटे टाइम फ्रेम में चलते हैं ताकि आपकी जो एंट्री कहाँ होगी उसको आप क्लियर कर पाओ। तो जैसे ही दोस्तों देखो आप इस ये जो लेवल है ना, आ, इस लेवल के ब्रेकआउट पे आप ले सकते हो, ठीक है। एंड अगर ये मूविंग एवरेज भी साथ में ब्रेक होता है तो इधर पे एंट्री एक अच्छी आपकी मानी जाएगी। बाकी जो आप में से जो थोड़े रिस्की ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पे भी एंट्री ले सकते हो और यहाँ पे स्टॉप लॉसेस रखना आप लोग। तो इस तरीके से जब आप काम करोगे तब डेफिनेटली आपको एक अच्छा मूव मिलेगा। अगर खाली इस रेंज में भी रहता है ना तो भी आपको अगर देखो यहाँ से एंट्री हमारी होती तो भी आपको ऑलमोस्ट सेवन परसेंट के रिटर्न यहाँ से मिल सकते हैं। तो इस तरीके से प्लान करना है क्योंकि अभी कंसोलिडेशन में है। एंड अगर यहाँ से ये इस बार क्योंकि मूविंग एवरेज से बाउंस कर रहा है, इट कुड बी पॉसिबल कि यहाँ से अगर ये ब्रेकआउट दे देता है तो आपको काफ़ी अच्छे यहाँ पे रिटर्न्स देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। इसीलिए दोस्तों आपके लिए स्टॉक मैंने चूज़ किया है। एंड आगे हम लोग बात करते हैं Likhita। तो इसमें देख लो इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी है। तो यहाँ पे अभी आपको क्या है, यहाँ पे आपको क्या समझ में आ रहा है, देखो स्टॉक में काफ़ी एक तेज़ी रही है एंड उसके बाद में यहाँ पे एक कंसोलिडेशन वाला इसका पीरियड है, ठीक है। एंड इधर पे आप देखोगे तो यहाँ से कुछ एक इस टाइप से हमें ट्रेंड लाइन ब्रेक होती हुई दिखाई दे दे रही है, ठीक है। तो यहाँ पे पहला पॉइंट तो ये है कि एक ट्रेंड लाइन हमें ब्रेक होती दिखाई दे रही है। एंड दूसरी चीज़ दोस्तों मैं आपको कई बार बता चुका हूँ, trend lines are very subjective. मुझे इस टाइप से दिख रही है, ऐसे दिख रही है, ठीक है, किसी इंसान को ऐसे दिखेगी तो यहाँ से रिजेक्ट होकर भी आ सकता है। तो इसलिए ट्रेंड लाइन को हम लोग उतनी वैल्यू नहीं करेंगे, ठीक है, हम लोग हॉरिजॉन्टल लेवल्स को वैल्यू करेंगे। एंड यहाँ देखो वॉल्यूम्स हैं, सपोर्ट एरिया है, ये हमारा मूविंग एवरेज को भी क्रॉस किया है। तो यहाँ पे कई सारे ऐसे पॉइंट्स हैं जो हमें पॉजिटिविटी दे रहे हैं। बट इन अभी भी यहाँ से अगर हम लोग फिबोनाची को कनेक्ट करते हैं, ठीक है, लो टू हाई, तो देखोगे आप अभी ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है यहाँ पे जो निकल के आ रहा है। Let me mark for it for you. तो यहाँ पे देखोगे ये हमने इसको मार्क कर लिया है एंड अभी यहाँ तक ये जा सकता है, ठीक है। And one hour time frame में भी हम लोग देखेंगे कि कहाँ पे हमें एंट्री अब लेनी है। तो देखोगे यहाँ पे काफ़ी लंबा एक कंसोलिडेशन है, तो इसके ब्रेकआउट के ऊपर एक एंट्री ली जा सकती है। अदरवाइज़ अगर ये दोबारा से अपने 200 हंड्रेड ई एम ए पे रिटेस्ट करता है तो यहाँ पे आप एक एंट्री ले सकते हो, ये ज़्यादा अच्छी जगह होगी एंट्री लेने के लिए, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसको प्लान कर सकते हो, क्योंकि it could be possible. देखो यहाँ पे एक रेंज बनी है, ये थोड़ा ऊपर जाएगा, फिर यहाँ से नीचे आएगा और फिर ये मूविंग एवरेज के पास से बाउंस करेगा। तो इस तरीके से आपको अपना व्यू रखना है, ठीक है। तो क्योंकि इसीलिए दोस्तों आप लोग जैसे ब्रेकआउट पे ले तो लेते हो, यहाँ पे ब्रेकआउट पे आपने जैसे लिया आपने, उसके बाद में क्या होता है फिर ये नीचे आ जाता है और फिर यहाँ से ये जाता है, क्योंकि हॉरिजॉन्टल लेवल्स में दिक्कत क्या है ना, ये होते हैं सीधे और प्राइस जो होता है ना वो हमारा जिगजैग वे में चलता है, ऐसे ऐसे। अगर प्राइस इस तरीके से चलेगा तो आप देखो एक बार ब्रेकआउट फेल हुआ, दूसरी बार ब्रेकआउट फेल हुआ, ठीक है, एंड डाउन साइड में भी एक बार फेल हुआ, ऐसे फेल हुआ। तो आप समझ रहे हो ना कि प्राइस की मूवमेंट कैसी है, इसीलिए आप लोग ब्रेकआउट में कई बार ट्रैप होते हैं और एक बार सही हो जाता है तो आपको लगता है कि ये सारी चीज़ें वर्क करती हैं। बट यहाँ पर रिस्क रिवॉर्ड देख रहे हो कितना ख़राब है। अगर खाली आप ब्रेकआउट देख के ट्रेड करोगे तो आप देखो यहाँ पर चार बार आप गलत हो रहे हो, ठीक है, और एक बार सही हो रहा है। तो ये थोड़ा सा आपको ये सारी पॉइंट्स को ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है। अब आगे हम लोग एक बात कर लेते हैं बजाज फाइनेंस की। तो बजाज फाइनेंस में देखो कल है आरबीआई की मीट, इसीलिए मैंने इसको लिया हुआ है। बट अभी यहाँ पे आप देखोगे स्टॉक थोड़ा वीक है, ठीक है। मैं आपको डेली टाइम फ्रेम में दिखाऊंगा तो आपको समझ में आ जाएगा कि देखो स्टॉक अभी वीक है, टू हंड्रेड ई एम ए के नीचे है, बट अभी एक अच्छे सपोर्ट लेवल पे है। आप देखोगे यहाँ से काफ़ी अच्छा एक रनअप आया था, ठीक है, almost two two zero two three की स्टार्टिंग में ही, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये यहाँ से एक अच्छा खासा हमें बाउंस देखने को मिल सकता है। एंड कल अगर थोड़ा सा पॉजिटिव कमेंट्री रहती है आर आर बी आई की, तो यहाँ से आपको एक पॉजिटिव अप मूव दिखाई दे सकता है। This is the best place, ठीक है। अगर आप इन्वेस्टर हो तो यहाँ पे कुछ क्वांटिटी में एक्यूमुलेट जरूर कर सकते हो। बाकी आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछिएगा, I am not SEBI register, but दोस्तों यहाँ पे मतलब एक अच्छी जगह पे है ये, ठीक है। इनफैक्ट यहाँ पे ये मूविंग एवरेज के नीचे है, बट दोस्तों स्टॉक के फंडामेंटल्स अच्छे हैं एंड थोड़ा सा भी कंपटीशन भी है, कंपनी के मार्जिन भी थोड़े कम हुए हैं, बट स्टिल अगर कल एक अच्छा न्यूज़ आता है तो यहाँ से ये स्टॉक हमें ऊपर जाता हुआ दिख सकता है, तो इसको भी रखना, ठीक है। बाकी इन स्टॉक को ज़रूर से स्टडी कर लेना। And okay guys, bye bye, see you.